Good morning everyone, welcome to exam Orbit classes. तो आज है 11 अगस्त और आज के सेशन में 11 अगस्त से संबंधित Current affairs के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आप सभी के लिए महत्वपूर्ण है। एक बार आप सभी सेशन को जल्दी से शेयर कर देंगे। तो सबसे पहले आप सभी के लिए एक सवाल है जिसका आंसर आपको करना है कमेंट्स बॉक्स में। सुप्रीम कोर्ट के अनुसार धारा 370 को खत्म करने का अधिकार किसके पास है? भारत के राष्ट्रपति, भारत के प्रधानमंत्री, भारत के मुख्य न्यायाधीश या फिर भारत के उपराष्ट्रपति। इस सवाल का आंसर आपको मिल जाएगा क्लास के लास्ट में और जिनको आंसर पता है उनको कमेंट्स बॉक्स में लिखना है। तो सेशन स्टार्ट करते हैं और आज की क्लास का पहला सवाल, किस राज्य में हाथियों की संख्या में रिकॉर्ड वृद्धि हुई है? तो ये क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है, याद रखेंगे। हाथियों की संख्या में सबसे ज़्यादा जो वृद्धि हुई है वो हुई है कर्नाटक राज्य में। देखिए, नवीनतम सर्वेक्षण के अनुसार राज्य में हाथियों की संख्या छः हज़ार उनचास से बढ़कर छः हज़ार तीन सौ पंचानवे हो गई है। तो अगर हाथियों से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि जो भारत में सबसे ज़्यादा हाथियों की संख्या किस राज्य में है, तो आंसर हो जाएगा कर्नाटक। अगर मैं आपसे पूछूं कि बाघों की संख्या भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा है, तो आंसर होगा मध्य प्रदेश। पहले स्थान पर है मध्य प्रदेश और सेकंड स्थान पर आता है कर्नाटक। ये जो आंकड़े हैं ये भी हाल ही में जारी किए गए थे, जिसमें मध्य प्रदेश में बाघों की संख्या में वृद्धि दर्ज की गई थी। अब डिस्कस कर लेते हैं हाथियों से संबंधित सवा-, सवालों के बारे में, जैसे कि मंदिर अनुष्ठान कर्तव्यों के लिए रोबोट हाथी को शामिल करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? केरल। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने गज उत्सव का उद्घाटन कहाँ पर किया? असम के काजीरंगा नेशनल पार्क में। अगस्त्यमलाई हाथी रिजर्व, जिसे हाल ही में अधिसूचित किया गया, किस राज्य में स्थित है? तो आंसर होगा तमिलनाडु में। भारत का पहला हाथी मृत्यु ऑडिट ढांचा किसने पेश किया था? तो तमिलनाडु के द्वारा इसे पेश किया गया था। किस टाइगर रिजर्व में हाथी दत्तक ग्रहण योजना का अनावरण किया गया? अनामलाई टाइगर रिजर्व में। राष्ट्रीय विरासत पशु कौन सा है? तो आंसर होगा हाथी। भारत में हाथी परियोजना की शुरुआत कब की गई थी? उन्नीस सौ बानवे में। वर्ल्ड एलिफेंट डे यानी कि विश्व हाथी दिवस कब मनाते हैं? 12 अगस्त को मनाया जाता है। अब आप मुझे बताइए कि भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई थी? तो अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप सभी को क्लास का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाएगा। अगर अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस क्लास को शेयर कीजिएगा। इस क्लास की पीडीएफ बाद में आप सभी को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम पर जाकर एग्जाम ऑर्बिट क्लासेस से लोगो आपको दिखाई देगा, तो जिसने भी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है ज्वाइन कर लीजिए।
अगला सवाल है कि हथनी कुंड में बांध का निर्माण कौन करेगा? तो फ्रेंड्स, इस समय ये काफ़ी सुर्खियों में है, याद रखेंगे हथनी कुंड में बांध का निर्माण किया जाएगा हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा। तो जान लेते हैं इस न्यूज़ को कि आखिर बात क्या है। देखिए, दिल्ली और आसपास के इलाकों में यमुना नदी की बाढ़ से बार-बार होने वाले खतरों को टालने के लिए हरियाणा सरकार ने हथनी कुंड बैराज पर बांध बनाने का निर्णय लिया है। इसमें 14 किलोमीटर लंबा जलाशय होगा और इसे यमुनानगर जिले में हथनी कुंड बैराज से 4.5 किलोमीटर ऊपर ही बनाया जाएगा। इसके अलावा दो पॉइंट और आप इससे याद रखेंगे। पहला, इसके निर्माण के लिए एन एस सेवेंटी थ्री के 11 किलोमीटर लंबे हिस्से को हस्तांतरित करने के अलावा 9 गांवों को विस्थापित किया जाएगा। अब आपको बताना है कमेंट्स करके कि एन एस जो 73 है ये कहाँ से कहाँ तक जाता है। यह वन भूमि का एक बड़ा हिस्सा भी जलमग्न कर देगा, जिसमें कालेसर राष्ट्रीय उद्यान यानी कि जो कालेश्वर नेशनल पार्क है ये किस राज्य में स्थित है। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार के जो क्वेश्चन होते हैं ना अक्सर एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। अब डिस्कस कर लेते हैं भारत के महत्वपूर्ण बांधों के बारे में। अगर मैं आपसे पूछूं कि टिहरी बांध किस नदी पर है तो आंसर होगा भागीरथी, और कहाँ पर है? उत्तराखंड में। हीराकुंड जो बांध है ये महानदी पर बना है, उड़ीसा में है। सरदार सरोवर बांध ये नर्मदा नदी पर है, गुजरात में है। फरक्का बांध परियोजना हुगली नदी पर बनी है, पश्चिम बंगाल में। उरी बांध याद रखेंगे झेलम नदी पर है और ये आता है जम्मू कश्मीर में। इंदिरा सागर बांध ये नर्मदा नदी पर बनाया गया है, मध्य प्रदेश में। कलनाई बांध कावेरी नदी पर है, तमिलनाडु में। दुलहस्ती बांध याद रखेंगे चिनाब नदी पर है, ये जम्मू कश्मीर में है। सलाल बांध परियोजना चिनाब नदी पर है, ये भी जम्मू कश्मीर में है। मेट्टूर बांध कहाँ पर है तो ये तमिलनाडु में आता है और कावेरी नदी पर स्थित है। बगलीहार बांध ये चिनाब नदी पर बनाया गया है, जम्मू कश्मीर में। अब आपको बताना है कि जो कावेरी नदी है इसका उद्गम कहाँ से होता है। फ्रेंड्स, मैं बीच-बीच में जो क्वेश्चन आपसे पूछती हूँ ना, ये बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल रहते हैं, तो आप सभी आंसर ज़रूर लिखिएगा कमेंट्स बॉक्स में, क्योंकि लिखने से चीज़ें हमें लंबे समय तक याद रहती हैं। अगला सवाल है कि किस देश में स्थित माउई के जंगलों में भीषण आग लगी है? तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन यहाँ से इस प्रकार से भी बन सकता है कि खबरों में रहे माउई के जंगल किस देश में स्थित हैं, तो आंसर होगा अमेरिका। जान लेते हैं इस खबर के बारे में। देखिए, अमेरिका के हवाई में स्थित माउई के जंगलों में भीषण आग लगी है। अमेरिका के मौसम विभाग के मुताबिक हवाई में जंगल की इस आग के इतने तेजी से भड़कने के लिए चक्रवात डोरा भी जिम्मेदार है, जिसकी वजह से जिसकी तेज हवाओं ने आग को काफ़ी तेज़ी से फैलाया है। तो यहाँ पर आप ये क्वेश्चन भी याद रखेंगे। क्वेश्चन बन सकता है कि चक्रवात डोरा का संबंध किस देश से है, तो आंसर होगा अमेरिका।
अब हवाई द्वीप की जो लोकेशन है ना, वो सबसे पहले आप मैप में देख लीजिए। देखिए, ये है यूएसए और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा हवाई द्वीप। अब डिस्कस कर लेते हैं अमेरिका के बारे में। तो अमेरिका की जो कैपिटल है वो है वॉशिंगटन डीसी, जो कि पोटोमैक नदी के किनारे स्थित है। इसके अलावा याद रखेंगे अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी है नासा, जिसका हेडक्वार्टर भी कहाँ पर है तो वॉशिंगटन डीसी में है। अमेरिका की करेंसी को अमेरिकी डॉलर कहते हैं। वर्तमान में यहाँ के राष्ट्रपति जो बाइडन हैं, उपराष्ट्रपति कमला हैरिस हैं। यूएसए की जो सबसे लंबी नदी है इसका नाम है मिसूरी नदी। अमेरिका का सबसे लंबा पर्वत कौन सा है तो रॉकी माउंटेन है। अगला सवाल, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के राजौरी चिकरी वुड क्राफ्ट जो है इसको जीआई टैग दिया गया है? तो सबसे पहले ये वुड क्राफ्ट आप सभी पिक में देख सकते हैं और इसका जो जीआई टैग है ना वो जम्मू कश्मीर को मिला है। किसे मिला है? याद रखेंगे जम्मू कश्मीर को दिया गया है। इसके साथ ही अनंतनाग जिले यानी कि जम्मू कश्मीर के ही मुस्क बुद्धजी किस्म के चावल को भी जीआई टैग दिया गया है। देखिए, जीआई टैग भारत में भौगोलिक संकेतों का संक्षिप्त रूप है। जीआई टैग प्राकृतिक या मानव निर्मित दोनों तरह के उत्पादों को दिया जाता है, तो ये बात भी आपको याद रखनी है। अब रिवीजन कर लेते हैं हाल ही में दिए गए जीआई टैग के बारे में। देखिए, रीवा यानी कि मध्य प्रदेश का एक आम है सुंदर रजा आम, इसे जीआई टैग मिल चुका है। मुरैना गजक मध्य प्रदेश की फेमस है, इसे भी जीआई टैग मिल चुका है। नागरी दुबरा चावल, इसे भी जीआई टैग दिया जा चुका है। ये कहाँ का है ये चावल? तो ये छत्तीसगढ़ का है। भौगोलिक संकेत का जो पंजीकरण है ये कितने वर्षों के लिए, कितने अवधि के लिए वैध होता है? तो आप याद रखेंगे दस वर्षों के लिए। जीआई टैग एक्ट 1999 में आता है। पहला जीआई टैग दिया जाता है 2004 में। किस राज्य को मिथिला मखाने का जीआई टैग मिला है? तो ये बिहार को दिया गया है। किस राज्य के औथुर पान के पत्तों को जीआई टैग मिला है? तमिलनाडु के थूथुकुडी जिले के पान के पत्तों को। चंदेरी साड़ी का जीआई टैग मध्य प्रदेश को दिया गया। नावरा चावल का जीआई टैग केरल को मिला है। चिन्नौर चावल का जो जीआई टैग है ये बालाघाट यानी कि मध्य प्रदेश को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंटरनेट रेजिलियंस इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? तो फ्रेंड्स, भारत की इस इंडेक्स में जो रैंक रही है यानी कि भारत छठवें स्थान पर रहा है इस सूचकांक में। इस सूचकांक को जारी कौन करता है? तो इसे जारी किया जाता है इंटरनेट सोसाइटी के द्वारा। आपको याद रखना है, भारत की रैंकिंग आपसे पूछी जा सकती है। अब रिवीजन कर लेते हैं इंडेक्स लेटेस्ट करंट अफेयर।
Global gap gender global gender gap index 2023 Bharat किस स्थान पर रहा है? एक सौ सत्ताईसवें स्थान पर रहा है भारत इस सूचकांक में। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 180 देशों में भारत किस स्थान पर रहा है? तो भारत की रैंक 161 रही है। फ्रीडम हाउस द्वारा प्रकाशित एक सौ सॉरी 2023 के freedom in the world index के अनुसार दुनिया में सबसे कम स्वतंत्रता वाला देश कौन सा है? आंसर होगा तिब्बत। विश्व बैंक के लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत एक सौ उनतालीस देशों में से अड़तीसवें स्थान पर रहा है। किस देश ने हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो शीर्ष स्थान मिला है किसको? किसके पासपोर्ट को दिया गया है? सिंगापुर। अब आप मुझे बताइए कि हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक क्या रही है, यानी कि भारत का जो पासपोर्ट है वो किस स्थान पर है? इसका आंसर आपको कमेंट्स बॉक्स में करना है। अगला सवाल है कि भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई ने रेपो रेट को किस दर पर बरकरार रखा है, यानी कि रेपो रेट में कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। तो फ्रेंड्स इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि 6.5% पे बरकरार रखा है आरबीआई ने। देखिए यह लगातार तीसरी बार है जब मौद्रिक नीति समिति ने रेपो रेट को अपरिवर्तित रखा है। इससे पहले जून 2023 में हुई बैठक में भी इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया था। तो ये डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वर्तमान में रेपो रेट कितनी है, तो याद रखेंगे आप सभी। अब डिस्कस कर लेते हैं मौद्रिक नीति समिति के बारे में। मौद्रिक नीति समिति में कितने सदस्य होते हैं, अच्छे से याद कर लेंगे, इसमें छह सदस्य होते हैं। मौद्रिक नीति समिति का अध्यक्ष कौन है? तो आप याद रखेंगे रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास इस समिति के अध्यक्ष होते हैं। मौद्रिक नीति समिति एक वर्ष में कितनी बार प्रस्तुत की जाती है? तो कुल छह बार प्रस्तुत की जाती है। रिजर्व बैंक के जो पहले गवर्नर थे इनका नाम क्या है? सर ऑसबॉर्न स्मिथ है। आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? तो सी डी देशमुख थे। अब आप मुझे बताइए कि आरबीआई का मुख्यालय कहाँ पर है। अगला सवाल है कि सुस्वागतम पोर्टल किस पोर्टल शुरू करने की जो घोषणा है ना, ये किसने की है? तो फ्रेंड्स ये जो पोर्टल है ना, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि इसकी घोषणा की गई है सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा। डिस्कस कर लेते हैं इस पोर्टल के बारे में। देखिए उच्चतम न्यायालय ने पोर्टल सुस्वागतम शुरू करने की घोषणा की है, जिससे वकील, अदालत आने वाले लोग, प्रशिक्षु और अन्य लोग ऑनलाइन पंजीकरण करा सकेंगे और शीर्ष न्यायालय में प्रवेश करने के लिए ई पास ई पास जो होता है इसे ले सकेंगे। इसी के साथ न्यायमूर्ति चंद्रचूड़ ने कहा है कि सुस्वागतम वेब आधारित और मोबाइल अनुकूल ऐप है, जिससे उपयोगकर्ता ऑनलाइन पंजीकरण करा सकते हैं और अदालत की सुनवाई में भाग लेने, वकीलों से मिलने जैसी विभिन्न उद्देश्यों के लिए ई पास का आवेदन कर सकते हैं। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि इसकी लॉन्चिंग सुप्रीम कोर्ट के द्वारा की गई है, तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है।
अब रिवीजन कर लेते हैं पोर्टल लेटेस्ट Current Affairs. राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने देश भर में बाल देखभाल संस्थानों और उनकी निरीक्षण प्रक्रिया की वास्तविक समय की निगरानी के लिए मासी एप्लीकेशन लॉन्च किया है। सहारा समूह के को ऑपरेटिव ने जमा राशि की वापसी के लिए सहारा रिफंड पोर्टल भी लॉन्च किया है। मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय ने नंदी पोर्टल हाल ही में लॉन्च किया है। केंद्रीय संचार मंत्री यानी कि अश्विनी वैष्णव जी ने नई दिल्ली में आयोजित एक समारोह में संचार साथी पोर्टल लॉन्च किया था। तो आप याद रखें, खासकर इस एप्लीकेशन को आपको याद रखना है, मासी एप्लीकेशन, ये पूछी जा सकती है। किस बैंक ने हाल ही में eco friendly debit card launch किया है? तो फ्रेंड्स, इको फ्रेंडली जो डेबिट कार्ड है ना, इसकी लॉन्चिंग की गई है एयरटेल पेमेंट बैंक के द्वारा। डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। तो देखिए, एयरटेल पेमेंट्स बैंक बचत बैंक खाते वाले अपने नए और मौजूदा ग्राहकों के लिए eco friendly debit card launch करने वाला पहला भारतीय बैंक बन गया है। ठीक है, यह डेबिट कार्ड आरपीवीसी मटेरियल से बना हुआ है, जो एक प्रमाणित इको फ्रेंडली मटेरियल है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किसके द्वारा इसकी लॉन्चिंग की गई है। अगला सवाल है कि इंदिरा गांधी मुफ्त स्मार्टफोन योजना 2023 की शुरुआत किसने की है? तो इंदिरा गांधी मुफ्त स्मार्टफोन जो योजना है, इसकी शुरुआत की गई है राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा, यानी कि इसे लॉन्च किया गया है राजस्थान के मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत जी के द्वारा। देखिए, यह कार्यक्रम राज्य में महिलाओं को मुफ्त मोबाइल फ़ोन, इंटरनेट और वॉइस कॉल सेवाएं प्रदान करता है। स्मार्टफोन का जो वितरण है वो 10 अगस्त से 30 अगस्त 2023 तक होगा, जिसमें विधवाओं और तलाकशुदा महिलाओं को प्राथमिकता दी जाएगी। यानी कि राजस्थान सरकार इस योजना के तहत फ्री में मोबाइल बांटेगी। अगला सवाल है कि भारत का कौन सा राज्य पूरे राज्य में जाति आधारित सर्वेक्षण करा रहा है? तो फ्रेंड, जाति आधारित जो सर्वेक्षण है ना, ये कराया जा रहा है बिहार गवर्नमेंट के द्वारा। अब ये न्यूज़ में क्यों है? जाति आधारित जो सर्वेक्षण है ये तो काफ़ी समय से चल रहा है। तो देखिए, पटना उच्च न्यायालय द्वारा राज्य सरकार को इसे जारी रखने की अनुमति देने के एक दिन बाद बिहार का जाति आधारित सर्वेक्षण फिर से शुरू हुआ। बिहार सरकार के जाति आधारित सर्वेक्षण कराने के फैसले के खिलाफ दायर सभी याचिकाओं को पटना हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया है, जिसके कारण ये फिर से सुर्खियों में आ गया। क्लास की शुरुआत में जो सवाल मैंने आपसे पूछा था कि सुप्रीम कोर्ट के अनुसार धारा 370 को खत्म करने का अधिकार किसके पास है, तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन ए, भारत के राष्ट्रपति के पास। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि उन्नीस सौ सत्तावन में संविधान सभा भंग होने के बाद भारत के राष्ट्रपति के पास अनुच्छेद 370 को खत्म करने की शक्ति बरकरार है। ये सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कहा गया है।
अनुच्छेद 370 के खंड तीन ने राष्ट्रपति को इस अनुच्छेद को निष्क्रिय करने या इसे संशोधित करने की शक्ति दी है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए, सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित जो सवाल करंट में रहते हैं ना, वो अक्सर एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं, तो आप याद रखेंगे, डायरेक्ट पूछा जा सकता है। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है करंट प्लस पॉलिटी का। अब रिवीजन कर लेते हैं कल के सेशन का कि कल हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा था, क्विक रिवीजन करेंगे। लूना 25 मिशन का संबंध किस देश से है? तो फ्रेंड्स, इसे लॉन्च करने वाला है रूस। राइट आंसर ऑप्शन सी। आप सभी भी आंसर करते चलेंगे कमेंट्स बॉक्स में, जिससे आपको याद हो जाएगा। निम्न में से किस मंत्रालय के कंप्यूटर्स में अब माइक्रोसॉफ्ट ऑपरेटिंग सिस्टम की जगह माया ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल किया जाएगा? वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है। सही आंसर ऑप्शन ए, रक्षा मंत्रालय। इंटर जो इंटरपोल ग्लोबल अकेडमी नेटवर्क है ना, इसमें निम्न में से किसे शामिल किया गया है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे सीबीआई को। ब्रिक्स स्टार्टअप फोरम किस देश द्वारा लॉन्च किया जाएगा? तो फ्रेंड्स इसकी लॉन्चिंग करेगा Bharat. Right answer option C. Amazon सहयोग संधि संगठन में निम्न में से कौन सा देश शामिल नहीं है? तो फ्रेंड्स आप याद रखेंगे इसमें भारत शामिल नहीं है, जबकि इसमें बोलीविया, ब्राज़ील और कोलंबिया शामिल है। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे, किसने पदभार संभाल लिया है? तो फ्रेंड्स इनका नाम है संजय कुमार अग्रवाल, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। देश के शहीद वीर जवानों के सम्मान में कौन सा राष्ट्रव्यापी अभियान शुरू किया गया है? तो इस अभियान का नाम है मेरी माटी मेरा देश। भारतीय सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे हाल ही में किस देश की यात्रा पर गए हुए हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यूके की यात्रा पर। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में सौ छक्के पूरे करने वाले संयुक्त रूप से दूसरे सबसे तेज बल्लेबाज कौन बने हैं? तो इनका नाम है सूर्य कुमार यादव, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। किस राज्य की विधानसभा में हाल ही में समान नागरिक संहिता के विरोध में एक प्रस्ताव पास किया गया है? आंसर होगा केरल विधानसभा में। निम्न में से किस देश की सरकार हवाना सिंड्रोम की जांच कराएगी? तो फ्रेंड्स याद रखना है क्योंकि भारत के द्वारा इसकी जांच कराई जाएगी। तो ये था कल का Current affairs. अगर डिटेल से जानना है तो एक बार कल की क्लास ज़रूर देख लीजिएगा। अब डिस्कस कर लेते हैं top ten static GK question. Soda water का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? जोसेफ प्रिस्टली के द्वारा। भारतीय संविधान में नगर पालिकाओं को संवैधानिक मान्यता किस संशोधन द्वारा प्रदान की गई थी? चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा। भारतीय संसद भवन को किसके द्वारा डिजाइन किया गया था? तो सर एडविन लुटियंस और सर हर्बर्ट बेकर के द्वारा। नए संसद भवन का डिजाइनर डिजाइन जो है वो किसने तैयार किया है? तो डॉक्टर बिमल पटेल ने किया है। भारतीय संसद के कितने अंग होते हैं? तो तीन अंग होते हैं।
दक्खन के ताज के नाम से कौन सा मकबरा प्रसिद्ध है? बीबी का मकबरा। दिल्ली सल्तनत में दीवान ए अर्ज की स्थापना किसने की थी? बलबन ने। संतोष ट्रॉफी किससे संबंधित है? फुटबॉल से। टोक्यो किस द्वीप पर स्थित है? होन्शू द्वीप पर। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की स्थापना किस अनुच्छेद के अंतर्गत की गई थी? तो अनुच्छेद 338 के अंतर्गत की गई थी। कल के सेशन में आपसे कुछ सवाल पूछे गए थे जिनके आंसर डिस्कस कर लेते हैं। तो खबरों में रहा वॉयजर टू यान का संबंध किससे है? तो इसका सही आंसर था ऑप्शन ए नासा से ये संबंधित है। Federal bureau of investigation FBI की स्पेशल एजेंट कौन बनी है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए सोहिनी सिन्हा बनी है। भारतीय मानक समय रेखा किस राज्य से नहीं गुजरती है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर था ऑप्शन सी महाराष्ट्र, जबकि आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश से गुजरती है। अगला सवाल था कि भारत का वह स्थान कौन सा है जहां बंगाल की खाड़ी, अरब सागर तथा हिंद महासागर मिलते हैं? तो इसका सही आंसर था ऑप्शन डी कन्याकुमारी। कन्याकुमारी वह स्थान है जहां पर बंगाल की खाड़ी, देखिए मैप में आप याद रखेंगे यहाँ पर कन्याकुमारी आपको देखने को मिलेगा। इधर है बंगाल की खाड़ी, ये है अरब सागर और नीचे आपको देखने को मिलेगा हिंद महासागर। तो ये तीनों कहाँ पर मिलते हैं? कन्याकुमारी। अब आप सभी के लिए कुछ सवाल हैं जिनके आंसर आपको करने हैं कमेंट्स बॉक्स में। पहला सवाल है कि निम्न में से कौन सा राज्य अपनी पहली ऑनलाइन गेमिंग अकादमी लॉन्च करेगा? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, तेलंगाना या फिर उड़ीसा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भायखला जो रेलवे स्टेशन है भारत का सबसे पुराना रेलवे स्टेशन किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में है? महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा या फिर लद्दाख। अगला सवाल, निम्न में से कौन सी सेल अवसादी सेल नहीं है? अगला सवाल, दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा है, तो इनमें से कौन सा ऐसा डेल्टा है जो कि दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा है? तो इन सभी के जो आंसर है ना वो आपको कमेंट्स बॉक्स में करने हैं। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इस क्लास को शेयर कीजिएगा। इस क्लास की जो पीडीएफ है वो बाद में आप सभी को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम पर जाकर एग्जाम ऑर्बिट क्लासेस से लोगो आपको दिखाई देगा, तो जिसने भी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर पीडीएफ के अलावा डेली के Current affairs के क्वेश्चंस भी आपको कराए जाते हैं। इसके अलावा न्यूज़पेपर से संबंधित जैसे द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस या फिर दैनिक जागरण है, जनसत्ता है, दैनिक भास्कर है, तो इनमें जो भी न्यूज़ आती है जो कि आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है वो ईजिली आपको कटिंग के रूप में मिल जाती है। तो टेलीग्राम चैनल आप सभी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। और आप सभी जानते हैं कि इस क्लास में बिल्कुल कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आप सभी को दी जाती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा इस क्लास को शेयर भी कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।